नमस्ते दोस्तों, नमः शिवाय। आज मैं फिर से आ गई हूँ एक और रेसिपी के साथ। तो आज मैंने BARISTA बनाने की रेसिपी शेयर की है, क्योंकि मैं दो तीन सब्जियाँ मुझे बनानी थी तो मैं सबके लिए इकट्ठे BARISTA बना रही थी और इकट्ठा ही ग्रेवी बना के मैंने रख दिया था। और ये क्या है ना कि अगर आप इसको बना के एक बार आप अगर फ्रिज में स्टोर कर दें एयर टाइट कंटेनर में, तो आप लगभग इसको दो तीन महीने तक यूज़ कर सकते हैं। बट मैं इतना स्टोर नहीं करती, लेकिन एक बार मैं बना लेती हूँ पूरे वीक के लिए। तो देखिए, सबसे पहले मैंने तीन सब्जियाँ बनाने के लिए लिया है, सात आठ के करीब प्याज, मीडियम साइज़ के प्याज हैं। सबको अच्छे से छील लेना है, आगे पीछे का जो जड़ है और डंठल है उसको निकाल लेना है। और फिर इसको ना हम पतले पतले स्लाइसेस में काटेंगे। तो देखिए, मैंने धो लिया है इसको। और अब हम इसको ना नॉर्मली जैसे प्याज चॉप करते हैं, जैसे सब लोग नॉर्मल, उस तरीके से ना इसको हम कट करेंगे। ये आगे का इसका जो वाइट पार्ट है इसको निकाल रही हूँ मैं। फिर इसको ना अच्छे से पतला पतला कट कर लेना है इस तरीके से, देखिए। और सच में आ, मैंने तो ये ग्रेवी बनाई थी तो पूरे वीक चली थी। तो आप चाहें तो BARISTA बना के रख सकते हैं। तो ये देखिए, इसको काटने के बाद ना इस तरीके से मसल देना है हाथों से। तो इससे क्या होगा ना, ये प्याज खुल जाएगा पूरी तरीके से, मतलब इसकी एक एक लेयर जो है ना वो अलग-अलग हो जाएगी। और अगर ये बना हुआ रहता है ना तो आप बिरयानी बनाओ या कोई भी सब्जी बनाओ या नॉनवेज बनाओ तो फटाक से थोड़ा सा उसमें डाल दो, टेस्ट एकदम बढ़िया आ जाता है। तो देखिए, सारे प्याज को मैंने खोल लिया है। इधर मैंने ऑयल चढ़ाया था गर्म होने के लिए, लेकिन ऑयल एकदम गर्म होना चाहिए, पूरा हॉट होना चाहिए। और इसमें इस तरीके से हम प्याज डालेंगे ऑयल के अकॉर्डिंग। ये जो प्याज था इसको मैंने दो बार में बनाया था, तो डालना है बट सावधानी से, क्योंकि थोड़ा सा उड़ता है शुरू में। और उसके बाद से इसको चलाएंगे हम। और देखिए तीन चार मिनट में ही ऑलमोस्ट बन गया है ये। कलर आप देख सकते हैं कैसे होने लग गया है। और जो बुलबुले ऊपर आए थे ना वो बैठ गया है, मतलब जो पानी था वो सूख चुका है। तो अब जब प्याज इतना हो जाएगा ना, फिर इसको हम लगातार चलाएंगे, क्योंकि ना लास्ट में अगर हम लगातार नहीं चलाएंगे ना तो बहुत जल्दी जल जाएगा, क्योंकि इसमें अब पानी नहीं है। तो ये लगभग लगभग हो गया है। आप चाहें तो अब भी निकाल सकते हैं, चाहें तो थोड़ा सा और इसको फ्राई कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा और इसको फ्राई कर रही हूँ और ये हो चुका है। तो कलर देखिए इसका। और अभी ना ये देखने में थोड़ा लाइट कलर दिख रहा है, बट एक्चुअली निकालने के बाद ना ये थोड़ा सा और डार्क होगा। और अगर हम पहले ही बहुत ज़्यादा डार्क कर देंगे ना तो बिल्कुल काला हो जाता है, तो मुझे पर्सनली वो पसंद नहीं है। तो इसको निकालना है और जब इसका पूरा ऑयल स्ट्रेन हो जाए तो एक प्लेट में अगर टिश्यू पेपर बिछा ले तो और अच्छा, और इसको निकाल लेना है। और फिर सेम ऑयल में बचे हुए प्याज को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। मतलब हाई फ्लेम पे ना ढाई तीन मिनट में बन जाता है एक बार जो हम डालते हैं ऑयल में वो।
तो देखिए आप, और सबसे अच्छी बात पता है क्या है कि इसको ना हम लंबे टाइम तक स्टोर तो कर ही सकते हैं, साथ में ना ये किसी भी सब्जी में डाल लो तो आपको तुरंत Onion काटने का या वो जो फ्राई करने का जो टाइम होता है ना, वो टाइम बच जाता है कि प्याज पहले काटिए, फिर भूनिए, फिर कोई चीज़ बनाइए। तो ये ऑलरेडी रहता है तो फटाक से आपने सब्जी डाली, ऊपर से थोड़ा सा ये डाल दिया। तो ये Fried Onion जो है बहुत ही काम की चीज़ है, तो ऐसा करके रख लेना चाहिए। खासकर अगर कोई घर में गेट टुगेदर हो या कोई गेस्ट आ रहे हों तो तो ज़रूर पहले से प्रिपेयर कर लेना चाहिए, बहुत टाइम बचता है। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया है और ये देखिए जी एकदम करारा कुरकुरा सा हुआ है और देखो कलर थोड़ा और डार्क हो गया है ना। अब हम चाहें तो इसको इसी तरीके से ना हथेली पे मसल के, ये देखो बिल्कुल हो गया ना अच्छे से दरदरा। तो चाहें तो ऐसे ही हम इसको मसल के सब्जी में डाल सकते हैं डायरेक्टली, और नहीं चाहें तो इसको बिना पानी डाले मिक्सी में भी पीस के डाल सकते हैं या स्टोर कर सकते हैं, जब ज़रूरत हो तब डाल सकते हैं। तो अगर पसंद आया हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।